17 सप्टेंबर से इंडिया वर्सेस बांगनादेश का सेकेंड टेस्ट स्टार्ट होने जा रहा है उस पर प्लेइंग 11 जन जोने की संभावना लग रही है क्या हो सकता है जानिए इस वीडियो पर तो चलिए आज की वीडियो को करते हैं सबसे पहली ख़बर तो यह आ रही कि क कुल्दी प्यादव को कानपूर में जो मैच होने वारा वहां पर बापिस लाने की बात कही जा रही है कैसा क्या पंड़ा है क्योंकि कुल्दी प्यादव बहुत अच्छा प्ले करते हैं अभी तो आपको क्या लगता है और जो अपने जैस्परीद भुमरायन उनको जिन लोगों ने फर्स्ट टेस्ट में मिस कर दी हैं वह सेकंड टेस्ट मिस मत करना बहुत इंट्रस्टिंग मस्त मस्त देखते हो बहुत मज़ाता टेस्ट सेरीज देखने में और हालाइड चाहिए आपको तो आप बस कॉमेंट कर दीजिए आपको सब कुछ में यहीं दिल परत रहती इस पिनरी तो उसके लिए क्या एक रहना चाहिए अपने पास और अजविन है अच्छा प्ले कर रहे हैं उनसे को दिकत नहीं जड़ी बढ़ी हमस्त बूभी अपन को बिकेट चटका के दे रहे हैं तो अपने हाँ सभी लोग अच्छा वर्ग कर रहे हैं सिराज बिकेट चटका रहे हैं सिराज के सांसाथ अपने जस्पीद भूमरास तो क्या ही कहादा है और अजविन तो फुल फॉर्म में चल रहे हैं अगर आप टीमेकिंग करते हो तो अजविन को आखी मूंद कर आप कैप्न बना देना नेक्स्ट सेकंड टेस्ट या थर्ड अच्छा का सामाउंट बिन कर सकते हो और अगर आप करते हैं 25-45-45 वाले कॉंटर्ट जोइन करते हो तो 10-15 टीम लगा देना और सब में कैप्टन अजविन को लेना मलकि अपने पिलेर चेंज करते रहे हैं अराम से आप अच्छा का सामाउंट हम बिन कर सकते हो अब युद कि जस्परी दुम्रा हैना उनको रेश्ट देन के बात हो रही है अकोल दी प्यादव को ला सकते हैं साथ ही साथ अपने जो है क्या काता है अस्वीन वह कैप्टन रहेंगे ठीक है तो मिलते अगली वीडियो पा थेंक्क कर वाचिए